सो, हम यहाँ पे जो है क्लास टेंथ की NCERT history को कवर कर रहे हैं एंड उसका फर्स्ट चैप्टर जो हमने यहाँ पे स्टार्ट किया था, जिसमें हम जो है किसके बारे में बात कर रहे थे, नेशनलिज्म के बारे में बात कर रहे थे। तो नेशनलिज्म को हम जो है ऑल ओवर the world यहाँ पे कवर करेंगे। So firstly we were discussing about the Europe, right. Europe में जो है क्या सिचुएशन रहती है, किस तरह से यहाँ पे जो नेशनलिज्म है वो राइज होता है, या फिर एक नेशन स्टेट जो होती है, जो कि यूनाइटेड नेशन स्टेट होती है, वो यहाँ पे किस तरह से बनती हैं यूरोप में, तो उसके बारे में हमने यहाँ पे थोड़ा सा पढ़ लिया है। कुछ रेवोल्यूशन यहाँ पे स्टार्ट होते हैं जो कि नेशनलिज्म के आइडियाज़ के ऊपर ही बेस्ड होते हैं। तो 1858 का जो हमारे यहाँ पे एक रेवोल्यूशन हुआ था लिबरल नेशनलिस्ट का, उसके बारे में हमने यहाँ पे जो है लास्ट वीडियो में जो है कवर किया था। एंड आज हम यहाँ पे बात करेंगे about the making of Germany and Italy की Germany एंड Italy जो है वो एक यूनाइटेड नेशंस किस तरह से बनते हैं, उसके बारे में जो है हम इस पर्टिकुलर वीडियो में जो है कवर करेंगे, राइट। सो यूरोप के बारे में ख़त्म करने के बाद में हम जो है इंडिया के बारे में भी पढ़ेंगे कि वहाँ पे जो नेशनलिज्म है वो किस तरह से राइज होता है। तो अब हम यहाँ पे सबसे पहले Germany की ही बात कर लें। तो Germany में क्या ऐसा हो सकता है कि आर्मी जो है वो एक नेशन की आर्किटेक्ट हो सकती है, क्या वो एक नेशन स्टेट बना सकती है जो कि यूनिटी के ऊपर बेस्ड होगी, राइट। तो ये कॉमन आइडेंटिटी यहाँ पे जो जिन लोगों की जो कि जर्मन में यहाँ पे रह रहे थे, कॉमन आइडेंटिटी के ऊपर जो बेस्ड होगी, क्या आर्मी एक ऐसा नेशन स्टेट जो है वो बना सकती है? तो आइए देखते हैं। तो आफ्टर the 1848, 1848 का जो यहाँ पे रेवोल्यूशन हुआ था, सो the nationalism जो था यहाँ पे यूरोप में, राइट, वो जो है टोटली एक तरह से हम बोल सकते हैं कि डेमोक्रेसी एंड रेवोल्यूशन के साथ जो है ये इंटरलिंक्ड होता है। ये जो आइडिया है नेशनलिज्म का, वो डेमोक्रेसी एंड रेवोल्यूशन के साथ जो है वो इंटरलिंक होता है। बट 1848 का जो रिवोल्ट यहाँ पे जब हुआ था लिबरल नेशनलिस्ट का, तो वो जब यहाँ पे फेल रहता है तो उसके बाद में जो नेशनलिज्म के एक जो आइडियोलॉजी है वो थोड़ी सी यहाँ पे चेंज होनी स्टार्ट हो जाती है, राइट। तो अब क्या था, कंजर्वेटिव्स यहाँ पे सामने आ जाते हैं, वो अब जो है Germany को संभालते हैं। तो जो नेशनलिस्ट सेंटिमेंट्स थे वो जो है किस चीज़ को एक तरह से प्रमोट कर रहे थे, जो कंजर्वेटिव्स है वो क्या यहाँ पे प्रमोट कर रहे थे, वो स्टेट पावर को प्रमोट कर रहे थे and all over the Europe जो है वो पॉलिटिकल डोमिनेशन यहाँ पे चाहते थे। बट लोगों को वो बोल रहे थे कि हम यहाँ पे एक नेशन स्टेट जो है वो बनाना चाहते हैं, बट एक्चुअल में जो है वो अपनी स्टेट की पावर को जो है प्रमोट कर रहे थे। तो डेमोक्रेसी एंड रेवोल्यूशन जैसे जो आइडियाज़ होते हैं वो नेशन स्टेट से दूर जा रहे थे।
तो इन आइडियाज़ को, कंजर्वेटिव्स के इन आइडियाज़ को, इन स्टेप्स को हम यहाँ पे देख सकते हैं कि Germany एंड जो Italy है वो किस तरह से यहाँ पे यूनिफाइड हुए थे एज द नेशन स्टेट्स। तो आ, हमने यहाँ पे देखा था कि जो नेशनलिस्ट फीलिंग्स थी वो मिडिल क्लास जर्मन्स के बीच में ही जो है ज़्यादा फेमस थी एंड उन्होंने जो है 1848 में ट्राई भी किया था, अपने डिफरेंट रीजन्स को यूनाइट करने की कोशिश की थी उन्होंने of the German Confederation into a nation state, and जिसमें जो है इलेक्टेड पार्लियामेंट यहाँ पे गवर्न करेगी, मीन पूरी स्टेट को जो है वो गवर्न करेगी एक इलेक्टेड पार्लियामेंट। तो इस तरह की कोशिश उन्होंने की थी, हमने अपनी प्रीवियस वीडियो में देखा है। So this liberal initiative to nation building was however repressed by the combined forces. तो इनके इस इनिशिएटिव को जो है जो मोनार्की एंड मिलिट्री की कंबाइंड फोर्सेस थी उन्होंने जो है एक तरह से सप्रेस कर दिया था, दबा दिया था। एंड फ्रॉम then on अब प्रूशिया जो है it took on the leadership of the movement for the national unification. तो प्रूशिया जो है वो यहाँ पे सामने आता है। प्रूशिया जो है ये सारी जर्मन स्टेट ही थी, राइट, जर्मन स्टेट थी, या फिर इसके अंडर जितने भी एरियाज थे, जिस एरियाज़ के ऊपर जो है इसकी लीडरशिप यहाँ पे हुआ करती थी वो सारे यहाँ पे प्रूशिया के अंडर ही आते हैं। तो अब प्रूशिया जो है it took on the leadership of the movement for the national unification, कि हम यहाँ पे अब नेशनल unification के जो मूवमेंट है उसके लीडर हम यहाँ पे रहेंगे। प्रूशिया के जो चीफ मिनिस्टर हैं बिस्मार्क, वो जो है इस प्रोसेस के मेन आर्किटेक्ट रहते हैं and who carried out with the help of the Prussian army. तो उन्होंने चीफ मिनिस्टर ने क्या किया था, आर्मी एंड ब्यूरोक्रेसी की यहाँ पे हेल्प ली थी नेशनल यूनिफिकेशन की मूवमेंट को आगे ले जाने के लिए। मीन एक जो है एक प्रॉपर कंट्री जो होता है, एक नेशन स्टेट बनाने के लिए उन्होंने क्या किया था, खुद जिम्मेदारी ली थी एंड किसकी जो है हेल्प ली थी, आर्मी की एंड जो ब्यूरोक्रेट्स होते हैं, राइट, जो ब्यूरोक्रेट्स होते हैं उनकी यहाँ पे जो है इन्होंने हेल्प ली थी, ब्यूरोक्रेसी की एंड आर्मी की। सो थ्री वॉर्स यहाँ पे सात सालों में जो है ये लड़ते हैं, ऑस्ट्रिया के साथ, डेनमार्क के साथ एंड फ्रांस के साथ, एंड जिसमें जो है तीनों ही वॉर्स में प्रूशिया की विक्ट्री होती है एंड एट द एंड जो है वो यूनिफिकेशन के प्रोसेस को कंप्लीट भी करते हैं। तो 1871 में जो प्रूशियन किंग थे विलियम वन, उन्हें जो है जर्मन एम्परर जो है वो बना दिया गया था, राइट, जो कि एक सेरेमनी यहाँ पे वर्सिल में हुई थी। तो वहाँ पे जो है उन्हें एक तरह से एम्परर बना दिया गया था। काफ़ी सर्दी थी, 18 जनवरी 1871 को एक असेंबली यहाँ पे हुई थी जिसमें जर्मन स्टेट्स के जो प्रिंसेस थे वो आए थे, आर्मी के रिप्रेजेंटेटिव्स आए थे एंड या फिर कुछ इंपॉर्टेंट प्रूशियन मिनिस्टर्स भी यहाँ पे आए थे। एंड वो जो है एक तरह से हॉल ऑफ मिरर्स में आके जो है वो इकट्ठे होते हैं, जो कि यहीं पे था, जो वर्सेस का पैलेस है वहीं पे लोकेटेड था। तो न्यू जर्मन एम्पायर को जो है एक तरह से हेड करने के लिए, okay, by the Kaiser William one जो है उन्हें यहाँ पे राजा वो घोषित कर देते हैं।
सो नेशन बिल्डिंग प्रोसेस जो था Germany का है demonstrated the dominance of Prussian state power. जब यहाँ पे Germany का ये जो नेशन बिल्डिंग प्रोसेस था वो यहाँ पे क्या दिखा रहा था कि जो प्रूशियन स्टेट पावर है उसकी ही डोमिनेंस यहाँ पे है, चाहे वो जितनी भी स्टेट्स हो, चाहे ऑस्ट्रिया हो, चाहे कोई भी और स्टेट्स हो, उनके ऊपर जो है जस्ट प्रूशियन की स्टेट पावर की ही डोमिनेंस है, मीन यहाँ पे मोनार्की ही है। ओके, तो एक जो लिबर्टी जैसे एक्चुअल जो मीनिंग होता है ना नेशनलिज्म का, लिबर्टी हो गई, या फिर हम बोल सकते हैं कि ये वाले जो आइडियाज जिसके बारे में हम जो है अभी पढ़ रहे थे पीछे कि जैसे कि डेमोक्रेसी हो गया, रेवोल्यूशन हो गया, इस आइडिया से जो है ये टोटली दूर जा रहे थे। तो मोनार्की जो है वो यहाँ पे सामने आ रही थी, चाहे वो स्टेट बनाने की कोशिश कर रहे थे, राइट, बट यहाँ पे मोनार्की की पावर जो है वो ज़्यादा दिखाई जा रही थी। मीन हर एक पावर जो है वो मोनार्क के पास ही थी यहाँ पे। सो द न्यू स्टेट, अब नई स्टेट यहाँ पे बन गई है, तो क्या होता है कि वो मॉडर्नाइजेशन के ऊपर जो है वो ज़्यादा फोकस करते हैं, करेंसी को मॉडर्नाइज करते हैं, banking, legal and judicial system जो होता है इनका, उसे जो है वो मॉडर्नाइज करने की कोशिश करते हैं। एंड ये जो प्रूशिया ने, राइट, जो भी यहाँ पे मेजर्स लिए थे या फिर प्रैक्टिसेस जो भी यहाँ पे ली थी, वो जो है पूरे Germany के लिए एक मॉडल जो है वो बन जाता है कि इसी के बेस पे ही हम जो है पूरी स्टेट को यहाँ पे चलाएंगे, राइट। तो ये आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये जो पर्पल कलर में है ये सारा ही प्रूशिया है, ये वाला जो एरिया है ये सारा ही प्रूशिया है। एंड प्रूशिया बिफोर 1866, 1866 से पहले का ये प्रूशिया है। एंड then जब ऑस्ट्रो प्रूशिया की वॉर हुई थी, राइट, ये वाला जो एरिया है इसे जो है बाद में 1866 में जो है इसे बाद में जो है प्रूशिया में ऐड किया गया था, ये वाला जो एरिया है, राइट। एंड then उसके बाद में ये जो ग्रीन टेरिटरी है ये ऑस्ट्रियन टेरिटरी है, तो इसे जो है 1867 में अलग कर दिया गया था। पहले इसे प्रूशिया में ही ऐड किया गया था, इसके साथ भी वॉर होती है, तो बाद में जो है इसे अलग कर दिया गया था जर्मन कॉन्फेडरेशन से, राइट। एंड ये जो ग्रीन वाले हैं सारे, इन्होंने खुद ही जर्मन कॉन्फेडरेशन को जो है एक तरह से ज्वाइन कर लिया था, मीन जो है प्रूशिया को ज्वाइन कर लिया था। तो ये सारी स्टेट्स जो हैं ये सारी Germany में ही थी, ओके। तो ये जर्मन कॉन्फेडरेशन बनती है, मीन जो है ये Germany को जो है ज्वाइन कर लेती हैं ये सारी स्टेट्स। तो वो सारी स्टेट्स को मिला के एंड Germany को मिला के यहाँ पे क्या बोला जाता है, उसे जो है प्रूशिया बोला जाता है। I hope जो है इसके बारे में आपको पता चल गया होगा। तो ये जो ग्रीन वाली स्टेट्स यहाँ पे बताई हुई हैं ये बाद में जाके 1867 में खुद ही यहाँ पे जो है इसे ज्वाइन कर लेती हैं प्रूशिया को। एंड कुछ यहाँ पे ये पिंक वाली हैं, ये पिंक में जो यहाँ पे जो दिखा रखी हैं, तो 1871 में जो है ये साउथ जर्मन स्टेट्स है, ये 1871 में जो है Germany को ज्वाइन कर लेती हैं। एंड कुछ और भी यहाँ पे स्टेट्स हैं, ये वाली जो लाइट पर्पल कलर है, तो इसे जो है फ्रैंको प्रूशिया वॉर 1871 में हुई थी, इन स्टेट्स को जो है बाद में यहाँ पे जो है ऐड किया जाता है यहाँ पे इसमें जर्मन में। ओके, तो इस तरह से जो है unification of Germany यहाँ पे इस तरह से होती है 1866 से लेके 1871 के बीच में। ये जो सारा एरिया यहाँ पे जो है इस लाइन में, ये जो पर्पल वाली लाइन में सारा जो एरिया यहाँ पे बता रखा है, ये सारा ही जो है क्या था, ये प्रूशियन स्टेट थी। ओके, ये क्या था, ये जर्मन कॉन्फेडरेशन था एक, राइट। सो नेक्स्ट यहाँ पे Italy की बात कर लेते हैं। तो जैसे कि Germany जो है एक तरह से इसकी भी काफ़ी बड़ी हमने देखा है कि अलग अलग स्टेट्स में जो है इसमें इंक्लूड की गई थी। सिमिलरली Italy ने भी जो है कई स्टेट्स को अपने कंट्रोल में कर रखा था। तो इसकी भी एक लॉन्ग हिस्ट्री है of the political fragmentation. And ये Italy जो है वो भी छोटी छोटी डायनेस्टिक स्टेट्स में जो है डिवाइड थी। मीन एक Italy जो है उसमें कई सारी छोटी छोटी स्टेट्स थी, मीन कई सारी डायनेस्टीज यहाँ से जो है थी। मीन हर एक एरिया में जो है अलग ही मोनार्क था। ओके, मल्टीनेशनल हैब्सबर्ग एम्पायर थी। मीन जो है एक पूरी एम्पायर है उसे जो है कई सारे छोटे छोटे जो है देशों में, छोटे छोटे नेशंस में जो है इसे बांटा गया था इस Italy को। तो इस तरह से जो है ये पॉलिटिकल फ्रेगमेंटेशन यहाँ पे देखने को मिलता है। तो अगर हम नाइनटीन सेंचुरी की बात करें तो Italy में जो है टोटल सेवन स्टेट्स थी and of which only one, उसमें से जो है ओनली एक ही स्टेट ऐसी थी was ruled by an Italian princely house. Mean जो है एक एक ही ऐसी स्टेट थी जिसका जो रूलर था वो जो है बेसिकली Italy से बिलोंग करता था एंड बाकी जितने भी एरियाज थे वहाँ के जो रूलर्स थे वो दूसरे एरिया से बिलोंग करते थे एंड उन्होंने जो है यहाँ पे आके अपना रूल स्टार्ट किया था Italy में आके। ओके, मीन जो है वो Italy से बिलोंग नहीं करते थे, उनकी जो बैकग्राउंड है वो Italy से नहीं थी। तो अगर हम नॉर्थ की बात करें तो यहाँ पे ऑस्ट्रियन हैब्सबर्ग एम्पायर थी, राइट। एंड जो सेंट्रल Italy है वहाँ पे पोप जो है वो रूल कर रहे थे एंड जो साउदर्न रीजन थे वो बर्बन किंग थे जो कि स्पेन से बिलोंग करते थे, वो उनकी डोमिनेशन के अंडर था। तो इस तरह से जो Italy है वो डिवाइडेड था डिफरेंट पार्ट्स में। एंड इवन जो इटालियन लैंग्वेज है उसकी भी एक कॉमन फॉर्म नहीं थी, उसके भी कई सारे रीजनल एंड लोकल वेरिएशंस आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे, कई सारे लोकल डायलेक्ट्स जो होते हैं वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। सो ड्यूरिंग द 1830s जब यहाँ पे माजिनी के बारे में भी हमने पढ़ा था ना अपनी नाइन्थ क्लास की हिस्ट्री में, तो वो क्या करते हैं, वो इटालियन रिपब्लिक को जो है यूनाइट करने की कोशिश करते हैं। वो एक ऐसा प्रोग्राम जो है वो सामने लेके आती हैं कि हमें जो है Italy को एक तरह से यूनाइट करना चाहिए। तो उन्होंने एक सीक्रेट सोसाइटी बनाई थी young Italy for the dissemination of these goals. In goals को जो है फुलफिल करने के लिए उन्होंने एक यहाँ पे सोसाइटी बनाई थी यंग Italy के नाम से। सो हाउएवर यहाँ पे रेवोल्यूशनरी अपराइजिंग्स हुई थी 1831 में एंड 1848 में।
अब क्या था यहाँ पे कि एट द एंड जो है वो माजिनी जो है ज़्यादा एक तरह से सक्सेसफुल नहीं रहते हैं अपने आइडियाज़ में, तो उन्होंने रेवोल्यूशन यहाँ पे किए थे, बट जो है वो क्या करते हैं, उन्हें उन अपराइजिंग्स को जो है फेल कर दिया जाता है। तो आप जो सरदानिया पेडोमेंट थे under its ruler king Victor Emmanuel two to unify the Italian state through the war. अब जो है ये सारा काम किसके पास चला जाता है, जो कि एक तरह से Italy के खुद जो Italy से बिलोंग करते थे राजा सरदानिया पेडोमेंट, जो कि Italy से बिलोंग करते थे, उसके जो राजा थे वो कौन से थे, विक्टर इमैनुअल टू थे, राइट। सरदानिया पेडोमेंट जो है वो एरिया का नाम है, उसके जो रूलर हैं वो थे विक्टर इमैनुअल टू। तो वो यहाँ पे कोशिश करते हैं, क्योंकि वो Italy से बिलोंग करते थे, उनकी जो बैकग्राउंड थी वो Italy से थे, एंड वो जो है आप कोशिश करते कि अब मुझे ही जो है Italy को एक यूनिफाइड स्टेट जो है वो बनानी होगी। माजिनी तो कोशिश करके हट जाते हैं, वो रेवोल्यूशन जो यहाँ पे स्टार्ट किए थे उन्होंने उसमें वो फेलियर रहते हैं, बट अब जो है सरदानिया पेडोमेंट के जो राजा हैं विक्टर इमैनुअल टू, वो सामने आते हैं कि मुझे अब जो है इटालियन स्टेट को थ्रू दी वॉर जो है यूनिफाई करना है, राइट। तो उन इन इसके अकॉर्डिंग, इस राजा के अकॉर्डिंग जो है क्या था कि एक यूनिफाइड Italy ही जो है वो इकोनॉमिक डेवलपमेंट यहाँ पे ला सकती है एंड पॉलिटिकल डोमिनेंस जो है वो यहाँ पे ला सकती है। सो द चीफ मिनिस्टर जो थे Cavour, who led the movement, उन्होंने जो है इस मूवमेंट को uh, यहाँ पे लीड किया था सो that कि डिफरेंट Italy के जो रीजन्स हैं उन्हें यूनिफाई किया जा सके। वो एक्चुअल में ना ही रेवोल्यूशनरी थे ना ही वो डेमोक्रेट थे, वो एक्चुअल में जो है हाउएवर जो नेशन स्टेट वो बनाना चाहते थे, राइट। हाउएवर वो नेशन स्टेट यहाँ पे बनाना चाहते थे, बट जो है वो नेशन स्टेट जो है ना ही डेमोक्रेसी के अकॉर्डिंग बनाना चाहते थे, ना ही जो है ये आइडिया को लेके आना चाहते थे, ना ही इस फीचर को, ना ही जो है वो रेवोल्यूशन के थ्रू जो है यहाँ पे नेशन स्टेट बनाना चाहते थे। ओके, तो थे वो मोनार्क ही, बट एक्चुअल में वो चाहते थे कि जो दूसरे राजा हैं हमारे Italy में उन्हें जो है यहाँ से भगाया जाए एंड एक पॉलिटिकल डोमिनेंस जो है वो Italy के राजा के पास ही आए। तो चीफ मिनिस्टर कैवोर जो थे यहाँ पे, उनके इमैनुअल टू के जो चीफ मिनिस्टर थे, राइट, मीन जो राजा थे यहाँ पे इमैनुअल टू, उन्होंने अपने अंडर चीफ मिनिस्टर रखे हुए थे कैवोर, तो उन्हें जो है ये मूवमेंट लीड करने के लिए वो बोलते हैं। Okay, so like many other wealthy and educated member जो थे इटालियन इलाइट के, वो जो है फ्रेंच बोलते थे। ओके, एंड वो इटालियन जो है अच्छे से नहीं बोल सकते थे। Through a tactical diplomatic alliance with the France engineered by the Cavour, Sardinia Piedmont succeeded in def-, uh, defeating the Austrian forces in 1859. तो ये आप क्या करते हैं कि फ्रांस के साथ जो है ये कुछ डिप्लोमेटिक अलायंस करते हैं। तो ये जो एरिया है सरदीनिया पेडोमेंट जो कि लोकल एरिया था Italy का, तो राइट वो जो है यहाँ पे अब ऑस्ट्रियन फोर्सेस को हराने में कामयाब हो जाते हैं 1859 में।
राइट। तो अब क्या होता है, कई सारे रेगुलर ट्रूप्स थे इस वॉर में, जो वॉर यहाँ पे चल रही थी दूसरे राजाओं के खिलाफ, जो कि ऑस्ट्रियन फोर्सेस के खिलाफ चल रही थी Italy में ही, तो उन्हें जो है कई सारे और आर्म्ड वॉलंटियर्स जो होते हैं वो यहाँ पे ज्वाइन कर लेते हैं इस जो यहाँ पे युद्ध चल रहा था। तो 1860 60 में जाके जो है वो अब साउथ Italy की तरफ ही मूव करते हैं एंड जो किंगडम था यहाँ पे टू सिसिल्स का उसकी तरफ ही मूव करते हैं। एंड यहाँ पे जो लोकल पीजेंट्स थे इन दोनों ही एरिया के, साउथ Italy के चाहे वो या फिर किंगडम जो कि टू सिसिल्स का किंगडम था, तो उनके लोकल पीजेंट्स की सपोर्ट जो है वो विन कर लेते हैं एंड वहाँ से जो स्पेनिश रूलर्स थे उन्हें जो है वो बाहर निकाल फेंकते हैं। ओके, एंड 1861 में इस तरह से आप जो है जो दूसरे एरियाज़ में जो दूसरे जो Italy के जो Italy के ही जो एरियाज़ थे जहाँ पे दूसरे रूलर्स आके राज कर रहे थे उन स्टेट्स के ऊपर, उन रूलर्स को जो है वो बाहर निकालने में कामयाब हो जाते हैं। तो 1861 में जो विक्टर इमैनुअल टू थे उन्हें जो है पूरी यूनिफाइड Italy का जो है अब किंग बना दिया जाता है, right. However much of the Italian population जो थी वो उनके उनके बीच में जो है इलिटरेसी रेट, रेट जो होता है वो काफ़ी ज़्यादा हाई था एंड वो जो है इस लिबरल नेशनलिस्ट आइडियोलॉजी को वो नहीं समझ पा रहे थे कि ये नेशन स्टेट यहाँ पे क्यों बनाई जा रही है। ओके, एक्चुअल में जो नेशन स्टेट है उसके फीचर्स होते क्या हैं, इसे जो है इस आइडियोलॉजी को वो नहीं समझ पा रहे थे। तो यहाँ पे मोनार्क्स जो है वो अपना ही फ़ायदा जो है सोच रहे थे नेशन स्टेट में भी। नेशन स्टेट तो उन्होंने यहाँ पे बना ली थी बट इसके फीचर्स जो है वो कुछ और ही थे। ये ना ही डेमोक्रेसी के ऊपर जो है फोकस थे, ना ही जो है ये रेवोल्यूशन के ऊपर फोकस थे। तो इस तरह से Italy जो है उसे यूनिफाई किया जाता है, जो कि पहले अलग अलग स्टेट्स में बटी हुई थी एंड उन स्टेट्स के ऊपर कुछ और ही लोग जो थे वो यहाँ पे राज कर रहे थे जो कि लोकल Italy से नहीं बिलोंग करते थे। एंड बाद में जो है उन्हें हरा के तो जो इमैनुअल टू है वो खुद वहाँ के राजा बन जाते हैं पूरी Italy के, एक यूनिफाइड Italy के, राइट। एंड इसी तरह से जर्मन के बारे में भी हमने यहाँ पे कवर किया है। तो इस तरह से जो है ये दोनों ही यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ये वाले जो एरियाज थे, ये साउथ हो गया, किंगडम ऑफ सिसिल्स हो गया, राइट, then सिमोय सरदोनिया हो गया। तो इस तरह से ये पहले का है, यूनिफिकेशन से पहले का Italy है। एंड ये वाले जो एरियाज़ हैं यहाँ पे बता रखा है कि कौन-कौन से एरिया को कौन से ईयर में जो है Italy में इंक्लूड किया गया था, right. So it is the Italy after the unification. So मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में with the new topic. And अगर आपको मेरा कोर्स पसंद आया तो इसे शेयर करना ना भूलें। Thank you so much, have a nice day, bye bye.